जो सत्रह सॉरी उन्नीस अप्रैल की जो थर्ड शिफ्ट में जितने भी प्रश्न आए हैं उनका हम वन टू वन डिस्कस करते हैं और कैसे प्रश्न पूछे गए हैं इन सभी के ऊपर हम एक एक करके चर्चा करेंगे। और अगर आप लोगों का भी आज पेपर था तो आप लोग भी कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि किस प्रकार का जो है वो पेपर रहा है। नीचे आप डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा आप लोग इस सेशन के लिंक को शेयर करिएगा और आ, सभी को आ, पता चले कि पेपर का थोड़ा सा लेवल अप हुआ है और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाने लगे हैं। तो इन सभी के ऊपर हम डिस्कस करेंगे वन टू वन। तो जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए पहले तो। हाँ, करंट अफेयर्स के जो है दो से तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जैसे जैसे कि पूछा गया था, देखो मैंने यहाँ पर क्वेश्चन हमारे कुछ स्टूडेंट्स ने बताए भी है जो मैंने लिखे हैं। आ, मैं आपको वन टू वन क्वेश्चंस लिख करके बताऊंगा, आप लोग कमेंट करके मुझे जवाब भी देना कि आ, जैसे एक क्वेश्चन आया था कि आ, मैं लिख देता हूं यहाँ पर 19 अप्रैल के थर्ड शिफ्ट का हम एनालाइज कर रहे हैं, है ना। 19 अप्रैल के थर्ड शिफ्ट का हम एनालाइज कर रहे हैं। किसका कर रहे हैं? थर्ड शिफ्ट का एनालाइज करेंगे हम, ठीक है। उसमें से क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करेंगे। आ, एक क्वेश्चन आया था कि महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन थे, ठीक है। आप लोगों को अगर आपने कल हमने इसी चैनल पर एक जो है वीडियो डाल रखा है, सारे सीएम, राज्यपाल, राजधानी, ठीक है, प्रमुख युद्ध अभ्यास, सभी का हमने वीडियो डाल रखा है, तो आप लोग जरूर उसको वॉच करें। कपिल यादव सर तीसरी शिफ्ट में कर्नाटक आया तब करंट करंट अफेयर बहुत आ रहा है, अब थोड़ा लेवल बढ़ गया है। थर्ड शिफ्ट का खतरनाक आया था। हाँ, थर्ड से पर थर्ड शिफ्ट का जो पेपर है वो थोड़ा सा मतलब कि देखने को थोड़ा टफ आया था, ठीक है। हाँ बिल्कुल आया था। और करंट अफेयर के दो से तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जैसे कि पूछा गया था, आप मुझे कंफर्म करना कि क्या ये पूछा गया था कि नहीं पूछा गया था। महाराष्ट्र के राज्यपाल, ठीक है, हो सकता है बच्चा कभी कभार उसके माइंड से स्लिप हो जाए, तो आप मुझे बताना कि महाराष्ट्र के राज्यपाल जो है वो पूछे गए थे या नहीं पूछे गए थे, कमेंट करके। रमेश बेश, ठीक है, क्या है बता है, रमेश बेश है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था जीके में। आ, दूसरा पूछा गया था कि सबसे छोटा पक्षी, ये साइंस में पूछा गया था शायद, सबसे छोटा पक्षी पूछा गया था साइंस में भैया, है ना। सबसे छोटा पक्षी पूछा गया था, किसमें पूछा गया था? साइंस में। तो सबसे छोटा पक्षी तो आप सभी को पता ही होगा, सबसे छोटा पक्षी जो है वो क्या है? हमिंग बर्ड है। क्या है? हमिंग बर्ड, ठीक है, हमिंग बर्ड है।
ठीक है, इसके बाद में देखिए क्या पूछा गया था। इसके बाद में मुगल वंश के स्थापना किसने की थी? ठीक है, मुगल वंश की स्थापना, मुगल वंश की स्थापना तो ये आप सभी को पता है मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? बाबर ने की थी। किसने की थी? बाबर ने। तो दोस्तों करंट अफेयर से जो है वो क्वेश्चन साथ में आ ही रहे हैं और साथ साथ कतोप थीना रहा गया सर, क्या बोल रहे हैं? कट ऑफ कितना रहेगा सर? देखिए कट ऑफ का तो अभी तो हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन आ, कट ऑफ का वीडियो जरूर हम इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाएंगे। आ, तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। आ, सब हम बताने वाले हैं। चलिए तो देखते हैं हम यहाँ पर क्या आएगा। बिल्कुल बाबर आ जाएगा, बहुत बढ़िया। उदार शक्ति, देखो ये कल ही हमने, अगर आपने अगर हमारा कल वाला वीडियो देखा होता तो ये हमने बताया है उदार शक्ति अभ्यास, सैन्य अभ्यास, ये वाला कल हमने डिस्कस किया है, उदार शक्ति सैन्य अभ्यास, ठीक है। वो किन किन के मध्य हुआ है? तो भारत और मलेशिया के मध्य। किसके मध्य? भारत और मलेशिया के मध्य। किसके मध्य हुआ है? भारत और मलेशिया के मध्य। अगर आप लोगों का कोई Third Shift में पेपर था तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि ये पेपर, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था सर, ठीक है। कमेंट करके बताइए आप लोग मुझे। इसके बाद पूछा गया था एयरफोर्स का हेडक्वार्टर, एयरफोर्स का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो ये तो सभी को पता होगा, न्यू दिल्ली, ठीक है। एयरफोर्स का हेडक्वार्टर पूछा गया था तो कहां पर है हेडक्वार्टर? कपिल यादव जो है एआरओ वाइज जाएगी, है ना। कट ऑफ लिस्ट जो जाएगी वो एआरओ वाइज जाएगी भैया, है ना। कट ऑफ लिस्ट जो जाएगी वो एआरओ वाइज जाएगी भैया, है ना। आपका बोला गया है महिला आईपीएल में, ठीक है, महिला आईपीएल में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी किसे चुना गया है? सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी, सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी, ये भी करंट से क्वेश्चन था। सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी किसे चुना गया है? किसे चुना गया है? चुना गया है, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा स्मृति मंधाना, स्मृति मंधाना, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा? स्मृति मंधाना आ जाएगा, ठीक है। सर बताओ मेरिट एआरओ से जाएगी या ऑल? भैया मेरिट जो जाएगी वो आपकी एआरओ वाइज ही जाएगी, ठीक है। इसके बाद पूछा गया था कि भारत में नई आर्थिक नीति की कब शुरुआत हुई थी, ठीक है। ये तो स्टेटिक जीके ही है। भारत में नई आर्थिक नीति, भारत में नई आर्थिक नीति जो है वो कब आई थी? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे में आई थी, ठीक है। कब आई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में आई थी, ठीक है। इसके बाद में देखिएगा विश्व कप जो है दो हज़ार बाईस फुटबॉल, ठीक है, फुटबॉल विश्व कप, फुटबॉल विश्व कप दो हज़ार बाईस, विश्व कप दो हज़ार बाईस जो है वो कहां पर हुआ था? तो ये हुआ था साथियों कतर दोहा में, कतर दोहा, ठीक है। इसके बाद में आपसे पूछा गया था कि विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती थी, ठीक है। आपसे क्या पूछा गया था? विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती थी? विजय हजारे ट्रॉफी ट्रॉफी किसने जीती थी? किसने जीती थी? तो किसने जीती थी साथियों? इसका जो आंसर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा? सौराष्ट्र ने, सौराष्ट्र ने जीती थी, याद रखिएगा, है ना, विजय हजारे ट्रॉफी, ठीक है। नेक्स्ट के क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं हम। एक क्वेश्चन देखो, अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल भी पूछे थे, अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल के बारे में पूछा था। अगर आप लोग ने कल की अगर क्लास देखी होती तो मजे आ जाते आपको। अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन थे? अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल थे sir V D Mishra, V D Mishra, ठीक है। इसके बाद पूछा गया था कि समतल जो दर्पण होता है उसका प्रतिबिंब कैसा बनता है? समतल दर्पण का प्रतिबिंब, प्रतिबिंब कैसा बनता है? अगर आपका भी पेपर था तो आप कमेंट करके बताइए मुझे, समतल दर्पण का प्रतिबिंब कैसा बनता है? काल्पनिक और आभासी, काल्पनिक और कैसा बनता है दोस्तों? आभासी बनता है, ठीक है। नेक्स्ट के ऊपर चर्चा करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, मैथ्स का जो लेवल है वो नॉर्मल रह रहा है, मैथ्स का जो लेवल है वो नॉर्मल रह रहा है। देखो मैथ्स के लेवल की अगर हम बात करें तो मैथ्स हर एक बच्चा बना करके आ रहा है इस बार। मैथ्स और रीजनिंग का बहुत इजी पेपर आ रहा है, मैथ्स और रीजनिंग का जो पेपर है वो बहुत इजी आ रहा है। रीजनिंग में आपका कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन आया था, ठीक है, एंड सीरीज से क्वेश्चन पूछा गया था और एक अल्फाबेट से क्वेश्चन था, ठीक है। जैसा मैंने आ, मुझे बच्चों ने बताया है, मैं जब सीधे इंटरव्यू लेने गया था वहां पर, और मैथ्स का बताया कि सर एक रेशो से क्वेश्चन आया था, ठीक है, एक रेक्टेंगल से क्वेश्चन आया था, ठीक है, और भी अगर मुझे पता चलते रह जाएंगे तो मैं आपको बताता जाऊंगा कि और किस किस से पूछा गया था। ठीक है, हाँ, ओवरऑल देखा जाए तो सभी टॉपिक से लगभग एक एक दो दो क्वेश्चन मैथ्स से पूछे जा रहे हैं। ठीक है, सभी टॉपिक से एक एक दो दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं मैथ्स के। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो एक और पूछ लिया, आंध्र प्रदेश के राज्यपाल। यहाँ तो गजब ही कर दी भैया, तीन राज्यपाल एक साथ पूछ लिया। आंध्र प्रदेश के राज्यपाल भी पूछ लिए, लो साहब, आंध्र प्रदेश के राज्यपाल भी पूछ लिए। तो आंध्र प्रदेश के राज्यपाल कौन थे साथियों? आंध्र प्रदेश के राज्यपाल थे अब्दुल नाजीर। अब्दुल नाजीर, ठीक है, अब्दुल नाजीर आंध्र प्रदेश के राज्यपाल थे। कौन थे? एडवांस से आया था, एडवांस से दो क्वेश्चन आए थे, एडवांस से दो क्वेश्चन आए थे। ठीक है, एडवांस से कितने क्वेश्चन आए थे? दो क्वेश्चन आए थे। ये एक ऐसा क्वेश्चन आया था चांग यांग करके कुछ, चांग यांग करके कुछ आया था। चांग यांग का संबंध कहाँ से है? चांग यांग का संबंध कहाँ से है? तो जे एंड के से, जम्मू कश्मीर से। ठीक है, चलिए हमारा एक स्टूडेंट का अभी फोन आ रहा है तो हम उससे भी चर्चा करवाते हैं आपकी। ठीक है, कि कैसा गया उसका पेपर, कैसा गया है पेपर जानते हैं? हेलो, हाँ रविंद्र, कैसा रहा आपका पेपर?
मस्त रहा सर, सबसे अच्छा गया।
अच्छा गया। कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया आपने
सर बयालीस करेक्ट किए हैं।
और पूरे करके आ गए?
हाँ सर, पचास में से पचास की।
अच्छा, कौन कौन से क्वेश्चन पूछे थे? थोड़े बहुत क्वेश्चन याद है तुम्हें?
हाँ सर, याद है।
याद है?
बहुत इजी सर थे पेपर है सर।
बहुत इजी था पेपर।
हाँ सर।
तो बताओ कौन कौन से क्वेश्चन पूछे थे?
एक मिनट सर। भारत का अंतिम वायसराय कौन है?
भारत का अंतिम वायसराय, भारत का अंतिम वायसराय कौन है, ये क्वेश्चन आया था।
हाँ सर।
क्या लगा के आया आप इसका आंसर?
Mountbatten sir.
ठीक है, बिल्कुल सही है।
हाँ।
और क्या था क्वेश्चन?
और सर एक तो वहाँ रूपरेखा नदी और दामोदर नदी कहाँ पर है सकती है मतलब किससे मतलब मतलब ये है कि किससे क्या रिलेटेड मतलब।
दामोदर नदी का संबंध किससे है?
हाँ रूपरेखा नदी।
अच्छा अच्छा, तो क्या आएगा इसका आंसर?
सर इसका आंसर मैं लगा के आया हूँ अपने हुगली।
हुगली नदी, बहुत बढ़िया, सही है आंसर। अच्छा अच्छा, और उसके बाद?
याद आ गया रहे सर एक मिनट।
साइंस के कोई क्वेश्चन याद आ रहे हैं, मैथ्स के?
सर वो एक साइंस में मतलब डाउट था सर जैसे कि मतलब ठोस है। एक क्वेश्चन था सर।
तो ठोस है तो वो तो मतलब ऑप्शन के अकॉर्डिंग लगा सकते थे अपन।
हाँ तो सर ठोस है मतलब हम क्वेश्चन था सर एक तो लकड़ी।
हाँ, लकड़ी ठोस है। फिर?
साइंस मतलब सर ये था कि मतलब ठोस है क्वेश्चन था उसका मतलब ये मतलब वो क्वेश्चन पर थे सर एक तो लकड़ी।
हाँ, और कैसा था ऑप्शन, और क्या थे?
हाँ, तो एक तो लकड़ी थे सर और एक पृष्ठ था और एक र-
हाँ ठीक है, ये तो जैसे ठोस एक तो ऑप्शन से हो सकता था, लकड़ी इसका आंसर आएगा।
लकड़ी आ गया ना सर।
हाँ,
ठीक है सर।
और साइंस के कोई क्वेश्चन याद आ रहे हो तो?
मैथ्स में सर एक सा- साधारण ज्ञान से आया था सर।
साधारण ब्याज से था।
हाँ सर।
और?
और सर अपने चार का व्युत्क्रम सर।
और किससे? किसका?
चार का व्युत्क्रम।
चार का व्युत्क्रम एक बटे चार। चार का व्युत्क्रम कितना आएगा? एक बटे चार आ जाएगा।
एक बटे चार।
हाँ।
और अपने ये काम के हो गया नांगचोंग नांगचोंग अभ्यारण्य कहाँ पर?
नांगचांग जम्मू कश्मीर में।
नांगचोंग राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर?
हाँ ये अ, मतलब जम्मू कश्मीर में ही है, तो जो भी अ, आपने लद्दाख वगैरह लगाया होगा तो सही है आंसर इसका।
हाँ
हम्म। और कौन से क्वेश्चन आए थे? चलो जैसे ही याद आए अब मुझे व्हाट्सअप करना, और क्वेश्चन आए तो याद है ना।
सर एक क्वेश्चन था साइंस का।
हाँ।
A B A B dash arrow
A B dash arrow.
A B plus.
A B dash arrow. कौन सी अभिक्रिया है ये?
हाँ सर।
ए डैश बी।
एक घटन अपघटन एक भौतिक।
ये ऑप्शन थे।
अच्छा, इस प्रकार का एक क्वेश्चन था। चलो इसका आंसर ढूंढ के हम बताते हैं अभी, है ना।
हाँ, ए प्लस बी।
चलो और कोई सा क्वेश्चन याद आ रहा हो तो, जैसे भौतिक परिवर्तन का भी क्वेश्चन आया था क्या,
एज का है ना सर?
आयु संबंधित का? ठीक है ना। अ, तो देखिए और भी मेरे पास में मैसेज से जो आए थे उनकी भी हम बात कर लेते हैं। राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु, राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु भी आया था। राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु, ठीक है, न्यूनतम आयु जो है वो क्या है? तो न्यूनतम आयु जो है वो राष्ट्रपति बनने की कितनी है? 35 है, ठीक है। इसके बाद आया था चाय में कौन सा अम्ल होता है, चाय में कौन सा अम्ल होता है, चाय में कौन सा अम्ल होता है? तो इसका आंसर आ जाएगा टैनिक अम्ल। कौन सा आ जाएगा? टैनिक अम्ल। और इसके बाद में दिया था 2011 की जनगणना में भारत में बौद्ध कितने प्रतिशत थे? तो 2011 की जो जनगणना हुई थी, ठीक है, उसमें बौद्ध का जो प्रतिशत था वो कितना था? 0.7%, ठीक है। चींटी के काटने के बाद जो ऊर्जा निकलती है वहां क्या लगाने से ठीक होती है? तो ये ऑप्शन से आप कर सकते थे। कौन से फल में बीज नहीं होता है? तो देखो ऑप्शन था सेब, ऑप्शन दूसरा था केला। तो केला में क्या नहीं होता है? केले में जो है वो दूसरा केला था, तीसरा क्या था आपके पास में? अंगूर, और चौथा था कोई नहीं। तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा? केला, ठीक है। केले में जो है वो नहीं होता, ठीक है। बताओ फटाफट कमेंट करके और भी कोई क्वेश्चन अगर आपको याद आ रहा हो तो। वर्तमान के मुख्य न्यायाधीश भी आए थे शायद, तो ये थे वाई वी चंद्रचूड़, चंद्रचूड़, ठीक है, वर्तमान के मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश।
ओके, चलिए और बताइए जिसका पेपर था, अगर कोई, जैसे सेना दिवस का भी आया था एक क्वेश्चन कि सेना दिवस कब मनाया जाता है, तो सेना दिवस मनाया जाता है पंद्रह जनवरी को। कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। इसके बाद में वहां कौन सी शर्करा है जिसका पाचन पशुओं में आसानी से होता है लेकिन मनुष्य में नहीं? सेल्यूलोज। क्या आ जाएगा इसका आंसर? सेल्यूलोज आ जाएगा भैया, है ना। इसका आंसर क्या आ जाएगा? सेल्यूलोज। हिस्ट्री से क्वेश्चन एक था माउंट बेटन वाला, है ना। हिस्ट्री से एक क्वेश्चन था माउंट बेटन वाला, क्योंकि वो इतिहास का ही आता है ना। हिस्ट्री से एक क्वेश्चन था माउंट बेटन वाला और एक मुगल वाला भी था। दो क्वेश्चन इतिहास से थे, दो क्वेश्चन इतिहास से थे, दो क्वेश्चन इतिहास से भी थे, ठीक है। कगर की स्थापना काय की? सहजप्रीत क्या बोल रहे हैं आप? किसकी स्थापना की बात कर रहे हैं? कगर की स्थापना, मुगल वंश की स्थापना जरूर पूछी गई थी भैया। वायुसेना का मुख्यालय जो पूछा गया था वो नई दिल्ली में है ना। वायुसेना का मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। चलिए इसका देखिएगा, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए और लाइक करते चलिए। शिमला समझौता पूछा गया था क्या, बताओ? शिमला समझौता पूछा था क्या? शिमला समझौता, शिमला समझौता पूछा गया था 1916 आएगा इसका आंसर। शिमला समझौता 1916 आएगा इसका आंसर। एक था दूरी और समय दिया था, तो दूरी दी थी कितनी? अड़तीस सौ, और समय कितना दिया था? 120 के समथिंग दिया था शायद। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल करना था आपको और मीटर पर सेकंड में निकालना था, तो कैंसिल कर देते दो से, ये हो जाएगा छह बार, ये हो जाएगा एक नौ जीरो, छह से करते हैं हम तो ये हो जाएगा हमारे पास छह दूना बारह, छह त्रि अट्ठारह, और कितना बचेगा हमारे पास यहाँ पर आ, एक बचेगा, तो ये हो जाएगा छह कम छह, इकतीस दशमलव के समथिंग आएगा भैया आंसर, है ना। इकतीस दशमलव में जो भी आंसर था वो सही होगा, ठीक है।
चार और चार का व्युत्क्रम का योग, चार और चार के व्युत्क्रम यानी एक बटे आठ और एक बटे चार और एक बटे चार का। एक धागे की लंबाई और चौड़ाई इतनी थी से एक वर्ग बनाया गया, तो वर्ग की भुजा क्या होगी? देखो लंबाई चौड़ाई, इसका मतलब क्या है कि आय आ, जो क्षेत्रफल होगा वो सेम होगा, तो 28 गुणित कितना हो जाएगा हमारे पास 10, ये वर्ग की भुजा का बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो इसका अगर मान लो इसकी भुजा निकालनी थी हमें, तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना, आ, सात गुणित हम इसको लिख सकते हैं चार, और ये हो जाएगा हमारे पास दस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा दो अंडर रूट सत्तर के समथिंग आया होगा इसका आंसर, ठीक है, दो अंडर रूट सत्तर आया होगा। टोनाफोरा सामान्यतः, तो समुद्री अखरोट आएगा इसका आंसर, क्या आएगा? समुद्री अखरोट आएगा, ठीक है। आप लोग लाइक करिएगा सेशन को और शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। और बताइए किस प्रकार के और क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, जिससे कि हमें पता चल पाए। और बताइए आप लोग, इतने क्वेश्चन हमें मिले हैं जितने मैंने यहाँ पर डिस्कस कर दिए, ठीक है। सर चौदह और और बाईस से तेरह आंसर क्या है? क्लास में कुछ कितने बच्चे थे सर? रविंद्र आपका समझ में नहीं आ रहा है, आपका मैसेज में क्या आ रहा है, क्या बोलना चाह रहे हो आप? चलिए कमेंट करिए। और किसी का जो पेपर देकर के आए हैं और अगर उनका आंसर पता चला हो तो उनने कितने अटेम्प्ट किए हैं, ये सारी चीजें आप मुझे बताइएगा, ठीक है। और देखिए जो लोग भी पेपर देकर के आए, आप लोग मुझे seven nine eight seven five seven one three six zero, ठीक है।